कि कहा जाता है खदीम जमाने में कश्मीर नागाउं से भरी एक जील थी चारों तरफ पानी ही पानी था यहां तरह तरह के कबीले रहते थे दास्ताने हीमा नागराज उसी जमाने की कहानी है यह गुर्बुला नहीं इत दर्या की कहानी है यह रूह हीमा आई मिलने है नागराज से अपने है आज तक बह रही सिशकती हुई नदिया बन यहादियां के जैसे उसी पील हो तस्मीरें रंगो सुगंभरी पिजाएं उसकी धरतन अपनी कहानी से लगती है कैद में रहना ही मेरी तक्तीर बन गया है यह बंगला किसी कॉंसेंट्रेशन कैम से कम नहीं पहले दूसरा था मगर फिर भी यह उस प्यानग पागल खाने से कहीं अच्छा है यह भगवाल फिर वो दिन ना दिखाना पर पर पता नहीं को वो डराबने साएं मेरा पीछा करते वह यहां आ जाएं और हाथ पेर बांद कर फिर से वहीं उसी कमरी में सब्सक्राइब कर फिर से वहीं हाथ है है सार्व उससे बहुत ही जल्दी धून निकालेंगे आप यू समझेए कि उसे पकड़ लेना हमारे बाइँ हाथ का खेल है शड़ाप यह बात ना जाने कितने दिनों से दरवारे हो तुम मैं कह रहा था फॉरण पकड़कर ले आओ मगर नहीं तुमको उसके सभी ठिकाने देखने थे आप खामखा परिशान हो रहें सर एवरिधिंग इस अंडर कंट्रॉल सुरिया के खानदान के लोग हमारी नजर में हैं जब चाहें उनकी नस्दवाई जा सकती हैं हाँ सर और वैसे भी सरिये बाल बच्चे वाले और बहु बेटियों वाले लोग फत्रों से नहीं खेरते जरा सी नस्दवाई हमने और वो जट टुगल देंगे उन्हें नूतन का ठिकाना पता हो तब ना ना सही सुरिया और उसके ससुर को तो जरूर पता होगा मैंने अब सबका पता लगा लिया है तुम अपने आपको धोके में मत रखना अरे तुम नहीं जानते सुरिया के ससुर किसी सादू महात्मा से कम नहीं है जान दे देंगे मगर किसी और की जान खत्रे में नहीं डालेंगे और सुरिया अरे उसे क्या फिकर है अपने जान की और उसके ससुराल वाले वहां सिवाए बाबा के सभी के आखों में खटकती है वो उनके लिए एक उर्बानी दे देगी वो दिमाग खराब हो गया तुम्हारा क्या कह रहें सराव मेरा दिमाग बिल्कुल ठीक है अरे सर अगर किसी के बच्चे को अगवा कर लिया जाए उसे तरपा तरपा के मारा जाए तो कोई बर्दाश्ट कर लेगा उनका पूरा का पूरा खांदान मेरे चंगुल में है वो चूं तक नहीं कर सकते सराव उनके तक नहीं कर सकते है कौन मेरा पैन उठा के ले लिया मैंने तो नहीं लिया आप लोगों की शेतानी है आप ही यहां से मरे पैन उठा लेते हैं नहीं मैंने नहीं उठाया है अच्छा होंवा क्या आपने आपका छुट्टिया है स्कूल कॉलेज बंद हुए नहीं और हमारी जान लोची दिन रात यह उधम करते है दरके मारे मैं इने बाहर भी नहीं भेज रहे आजकर लड़कियों से भी कह दिया है सहेलियों को भी बता दो बाग बगीचे ना निकला करें कह तो दिया है मगर क्या होने वाला है में तो बहुत डर लग रहा है सारी सारी रात नीन नहीं आती खिड़की के बाहर बैठी बैठी जहांकती रहती हूँ मुझे तो लगता है भाबी सच करम जिखे रही हूँ कि हमारे घर पर कोई नज़र रखे है इसे लगता है अंधिरें भी कोई खूर रहा है हमारे घर को तरके मारे मही रूख आप जाती है देखो रॉंटेबे खड़े हो गए क्या बाते तुम दोनों मायूस क्यों मैं ठी हो तब क्या करें मुझे तो लगता है अब वक्त आ गया है किया, हडो या अपनी-अपनी सोचे कि हम या रहना है ये नहीं कैसी बाते करती हो सुभा-सुभा तो अब क्या करें हमारी तो यहां कोई आहमियत ही नहीं है बस चलती है, तो केवल उसी की जिसने हम अब अब की जान खत्रे में डाल रुकी है कोई किसी की जान नहीं ले रहा है और रहा सुरया का सवाल उसका भी फैसला जल्दी हो जाएगा अरे भाई अब तो अरोस परोस वाले भी पूछने लगे है कि कॉलेज बंद है तो कहां जाती है यह हर रोस कभी दिन रात कभी सुभा सुभा भाई क्या बात है खरकी इज़त क तो कोई ख्याल ही नहीं है सब की जान उपर से खत्रे में डाल रखी है और यह सगाई सरबर है क्या खाप मजा आएगा इस खून खराबे में पुलिस को खबर कर दी गई है क्या कब चुब थीरे किसी को कानो कान खबर नहों अकर उन तक यह बात पहुँच गई तौबा तुम लोग फिकर मत करो क्या खाप चांबीन करेगी अरे बाबा की कार में भनक भी पड़ गई तो लेने के देने पड़ जाएंगे कौन आया है खुदा खेर करे सुनील एकबाल को बुलाओ वो तो यह नहीं है तो तो असलम को बुलाओ जल्दी अधिश्य कुख सब्सक्ष्जिय के दूऑ यहां आइवाज हूं नोर अधिभी जिल्दी दुदांनेगी एक जी बस ऐसे मैं कुछ गेसे वे पसा रहा इसलिए आई नहीं सका इसका मतलब है कि अब हमें भी यहां कुछ ऐसे केस बनाने पड़ेंगे कि तुम यहां आजाओ जी ऐसी कोई बात नहीं है अच्छा तुम कहवा भी होगे कि नमकीन चाहे नहीं बस ऐसा कुछ नहीं कुछ नहीं सुनील साब अदावर्ज आद मैं नाश्ता वहीं पहुंचाती हूँ हाँ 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 बिटे चलो मैं बैठा कुछ नहीं काट दिया अजकल महुत अजीब अजीब से फोन आने लगे है पता नहीं माजरा क्या है कि यह आदरा इडिंटी का अब तो आपको भरोसा हुआ है मेरा यकीन कीजिए वो पागल खाने से भागी हुई एक खतरनाक मरीज है आप सभी के लिए उसका खत्रा है मैं सच कह रहा हूँ उसकी आदत है कि वो मिठी मिठी बाते करती है और मौका देखते ही वार करती है वो कतल तक कर सकती है इस शीज नट कंट्रोल मैं कहता हूं हमारी मदद कीजिए प्लीज आपकी मदद तो हम ज़रूर करें यह साब पर ठीक है जल्दी से यह बता दीजिए कि लूतन कहा है नहीं साब हमें नहीं पता वो कहा है हमने तो उसे कभी देखा भी नहीं है देखिए जूट मत बोलिए उस दिन जब मैं आपके घर आये था तो बस बस वही एक दिन था हमने उसे नहीं देखा हमें नहीं मालूम वो कहां गायब होगी भावी आपकी भावी से उसका पता चल सकता है तेखे साब सुरेया भावी को हमारे बाबा की शया है इसलिए अगर वो बताना नहीं चाहेंगी तो कोई भी ताकत उनसे पता नहीं कर सकती सोच लीजी उन्ही क कर सकते हैं आपशहें नहीं कि टेके नहीं कि आपी भावी पे निग्रानी रह सकते हैं कि वो कब कभ कभ कहां कहां जाती है क्या टेकिजए आप ने साथ क्यों जपारोस ऑना अर्मोका हैं और में मिलते ही वार कर्तीं यहीं उसके पाग ल 기ansen है आप सब की सिक्यूर्टी इस बात में इंवाल्व है प्लीज हमारी एल्प कीजिए ठीक है साथ, जैसे ही मुझे कुछ पता चलेगा, मैं आपको जरूर पता हूंगा अरे, ये तो सुरिया है आपको जरूर आपको जरूर और बात में आपको जरूर आपको जरूर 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 भात की जरूर्टी पता हूंगा मैं कितना घबरा रहा था बोलो, नागराज की कहानी कहा तक पहुचे क्या होता है आगे आप डरिये मत बैठिये फाताल लोग का त्याग किया मैंने फिर मैं प्रते दिन प्रत्सी पराने लगा मन ही मन अपने इश्ट देवता को याद करके आपके पास आने का साहस किया डर रहा था कि आपके साथ चापाऊंगा भी या नहीं कहीं आप मुझे जंगल में ही तो नहीं भैक देंगे कि आपके पनानी प्रता खास थी है कि देखा रहा रहा अपके साथना झाल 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 देखा चले ही गये ना कहां गई सारी सेना उन पर कोई निग्रानी नहीं रख सका चारो तरफ से ना को भेज दो नागराज जहां भी हो उन्हें तुरंत यहां लाया जाए परेशान क्यों हो रही हो हम निर्धारित समय तक ही प्रित्वी पर रह सकते हैं फिर तो उन्हें लोटना ही पड़ेगा आप नहीं जानती प्रित्वी पर कितने संकट है पक पक पर संकट अगर वो किसी संकट के शिकार बन गये तो नागराज के बिना मैं जिवित नहीं रेपाऊंगी उन्हें किसी भेहालत में वापस लाना होगा चाहे इसके लिए मुझे स्वयम ही क्यों न जाना पड़े यह कैसी मूर्कता है इतना विजलित क्यों हो रही हो यह जानते हुए भी कि ना तुम और नाहीं नागराज प्रित्वी पर रह सकते हैं फिर आज अचानक किन संकटों से विजलित हो रही हो और नागराज कोई पहली बार प्रित्वी पर तो गए नहीं है पहली बार नहीं गए है लेकिन अब की बार कुछ नई बात अवश्य है अब की बार इतनी अवधी के बाद गए है और इतनी देर को और लंबी अवधी के बाद नहीं एक घोर तपस्या के बाद गए है किसी ने कभी सोचा है कि ये तपस्या क्यों की गई कि ऐसा उन्हें क्या चाहिए था कि वो अपने प्रांड तक नियुच्छावर करने के लिए तयार हो गये कि उन्हें वर्दान अवश्य मिला होगा कि क्या पर मांगा होगा उन्होंने कभी किसी ने सोचा नहीं ये तुमें ही सोचा मैंने मगर तपस्वी तो वो हमेशा से ही थे मगर ऐसे तपस्या कभी की उन्होंने नहीं तो अब क्यूंकि ये तो कि हम सबसे रूट गए जब अंतस्तल से आये तो मुर्चित थे परंतर जब जागरती आये हम सबको खिर्णा से देखा उलोने जब मुझी तरब देखा तो मुझी फेर लिया घव नहीं ऐसा नहीं हो सकता तो आप कहिए यदीस में सत्यना हो घ्रिणा तो नहीं कहूंगी मगर हाँ हमसे खिचे खिचे रहने लगे है खिरिणा शब्द तीखा लगा आपको परंतु अर्फ तो वही है है न तुम्हारी बातों में कितनी कड़वाहट है हाँ है क्योंकि मुझे ये चेतना हो रही है कि मेरे साथ छल क्या जा रहा है कुछ ऐसा हो रहा है मेरी चारो तरह और अवश हो रहा है जो मेरा रोम रोम अनुभव कर रहा है पकड नहीं पा रही हूं और इसलिए मन में इतनी कटूता आती जा रही है यह जल्द हमारे साथ क्यों हो रहा है जिनने मैं पूछती हूं इसने है करती हूं इश्वास करती हूं इसा वो क्यों कर रहे हैं मेरे साथ तेरा दोश क्या है हम सब का दोश क्या है क्या कर रहे है वो यह साथ तुम्हारी कल्पना है तुम्हें ब्रह्म भी हो सकता है इर्शा हो गई है तुम्हें ब्रह्म इर्शा अपने अंदर जाकर पूछे अपने अंतरात्मा से क्या मैं जो कुछ भी कहनी हूं आपको प्रम लग रहा है क्या आपको मेरी तरह डर नहीं लग रहा है क्या आपको अपने सर्वनाज के चिन्न नहीं दिखाई दे रहे हैं हे देवता मैं आपके चर्नों में नतमस्तक हूं मुझे अपना लीजे मुझे अपने पुत्र रूप में स्वीकार कर लीजे हे देवता मैं आपसे नव जीवन की भिक्षा माग रहा हूं क्या सोच वही हो रवनी आज भगवान की क्रिपा से इतना प्यारा शिशू मिल रहा है है कोई संपत्तीस से बढ़कर उठो और लगा लो इसे अपने कलेजे से उठो हो तो क्या सफ दувати रहा है यह रहाह है क्या क्या रहा है झायम इस जाए हम उड जायम झाल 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 तक्ती हुई रेक पर चलते जिये दर्ग का पिस्टा है पर के सी दे जुबानी झाल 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 झाल